वेल्कम टू विटी सिर्वर्ट सेवन विटी डिवर्ट सेवन यूट्टिब चाल में आपसे भी कहर दिख सागरत है आज 12 फरवरे 2020 दो फिर के एक बज़े है मैं हूँ ओल्ड गोवा के एक चर्च में जिसका नम आप सुनते ही बहुत अच्छा आपको लगेगा तो यह चर्च काफी अपने आप में एक फेमत चर्च है और यह चर्च यह वीडियो में मैंने दिखा है बेसलिका आप बाम जिजस चर्च ओल्ड गोवा में यह चर्च है और यह चर्च के खाशियत मैं आपको थोड़ देर के बाद में उता हूँगा लेकिन सबसे पहले आप हमारे यह वीटिसी यूटिब चानल को आप सबस्क्राइब करिए और बेल अरकॉन के बटन पर क्लिक करिए ताकि हमारे नएने वीडियो के नोटिपिकेशन आपको सब सब्सक्राइब देखने के लिए मिले तो चलो चलते हैं इस बेसलिका आप बाम जिसस चर्च में गईज एक एक डिवे शक्तिया के बारे मैं बताने जा रहा हूं ऐसा कहा जाता है कि फ्रांसी जेवियर के डिड़ बोडी में आज भी डिवे शक्तिया आज भी मौदुश है 45 साल से सेंट जेवियर की डिड़ बोडी आज भी सड़ी नहीं है आज भी मौदुश है दिवे शक्तिया तो चलो चलते हैं बेसलिका आप बाम जिसस चर्च को देखते हैं और वहाँ पे रखी है सेंट फ्रांसी जेवियर की डिड़ बोडी जो अब तक नई सड़ी तो गवा में पंजीस तीत बेसलिका आप बाम जिसस चर्च है जहां पर सेंट फ्रांसी जेवियर का शरीर 45 साल से सुरक्षित रखा गया है कहां जाता है कि फ्रांसी जेवियर के डेड़ बोडी में आज भी डिवे शक्तिया है इस वजह से वह आस्ता खराब नहीं और यही बे एक सिपाही थे वो इगनेटियस लोईला के शत्र थे इगनेटियस लोईला जेजस के आदेशों के संस्तापक थे बता जाता है कि पृतिगाल के राजा जौन थर्ड और उस वक्त के पॉप ने जेवियर बनाकर फ्रांसी जेवियर को धर्म के पचार के भारत बेजा था उन इसके बाद फ्रांसी जेवियर की च्छा के मताबि उनका पर्तिव शरीर गौा में दपनाया गया लेकिन कुछ सालों बाद रूम से आये संतों के एक डेलिगेशन ने उनके शेव को कबर से बाहर निकाल कर फ्रांसी जेवियर च्छस में दोबारा दपनाया ऐसा कहा जाता ह कि कुल तीन बार उनके शेव को दपनाया गया है पर हर बार शेवियर उसी ताजा अवस्ता में था जैसे उनने पहले दपनाया कहा था ये खाने भी प्रचले है कि संत के शरीर में दिव्य शक्तिया है हर दस साल में होते हैं दर्शन सिंप्रैसे जेवियर के डिट बाड़ी का आज भी इस चर्च जो वीडियो मैंने दिखाया है बेसले का आप बाम जिसस ये चर्च में रखी है गोवा के एक जनरलिस्ट है फ्रेडे अलमडा के मताबिक हर दस साल में ये बाड़ी दर्शन के लिए रखी जाती है 2014 में आकरी बार इस बाड़ी को दर्शन के लिए निकला गया था बाड़ी को काच के एक ताबुत में रखा गया है आज भी ये बाड़ी सड़ी नहीं है अब एक और कहानी इसमें पर चली था है कि सिंट जेवियर की बाड़ी को लेकर एक कहानी पर चल इसमें वाले संतों के डेलिगेशन के लिए रखा था इसके साथ उन्होंने एक चिट्टी भी शिक्ष्च को दी थी आज भी ये अलग हुआ हाद चर्च में ही मौजूद है तो गाईज ये सेंट जेवियर की ये बते मैंने आपको जो बितम बताया है ये ताबुत मेरा खावा है तो गाईज ये वीडियो आपको बहुत तच्छ लगा होगा तो जल जिसे इसको लाइक करिए और शेयर करिए और अपने दोस्तों को सब्साइब करने के लिए भी झाल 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 झाल